इस कोशन में जह रहे हैं कि एक object है जो कि move करें with a speed of 6.25 meter per second और वो deaccelerate हो रही है at a rate given by db by dt equal to minus 2.5 root v where v is the instantaneous speed जहां पर v क्या है instantaneous speed तो हम से पुछा गया था time taken by the object to come to rest उसे rest में आने में कितरा time लगेगा वो हमें बताना है ठीक ना time taken by the object to come to rest अब हमें given क्या है लेकर db by dt equal to minus 2.5 root v so v ko इदर ले जाओ dt को उदर ले जाओ root v ko इदर ले जाओ बता बेग जासी पर जाति मा जाओ एक तरफ रखो दूद्रे को एक तरफ ले जाओ तो यह जाएगा db by root v equal to minus 2.5 db clear आप देखो इसकी initial speed कितनी है 6.25 मिल्टर पर सेकंड और पाइनली तो जीरो हो जानी है रेस्ट में आ लिए ना तो ठीकर सांप अप्लाई गरो सांप दोनों तरफ सांप लगा जिया हमने ठीक वर्ट जीरो पे जो इसकी speed है वो है 6.25 मिल्टर पर सेकंड और उसकी फाइनल वेलोसिटी किया हो जाएगी रेस्ट में आगी मतब जीरो अर उखावाई वही तो होंगे बदाना है ठाइम ठीक वन बाए रूट भी खा जो इंटीग्रेशन होता है वो होता है तो रूट भी 6.25 से जीरो ठीक यह होगया हमारा माइनस 2.5 बीटी का इंटीरेशन हो जाएगा टीक और यह हो जाएगा 0 टीक तो हम क्या करते हैं पहले अपार लिमेट वी की जगर रखतो अपार लिमेट 0 माइनस करके लोवर लिमेट रूट 6.25 प्लेयर रहर इतर हो जाएगा माइनस 2.5 3 माइनस 0 प्लेयर इतर हो गया 0 और 6.25 2.5 2.5 हो जाएगा इसका रूट हो जाएगा 2 मतब 6.25 root 6.25 2.5 तो माइनस 2 2.5 2.5 से 2.5 माइनस 3 मतब उसे 2 सेटिंड ताके आपने आप 2 सेटिंड 1 5 6